प्रियंका गांधी को कांग्रेस ही सीरियसली नहीं ले रही है, क्योंकि कांग्रेस के कुछ लोगों ने कहा इंदिरा इज़ बैक. अगर इंदिरा इज़ बैक है तो भैया पंद्रह साल इंदिरा जी को क्यों कमरे में बंद करके आप रखे थे? इंदिरा जी को ला देना चाहिए था पंद्रह साल पहले। तो आपको जो है कि कांग्रेस ही सीरियसली प्रियंका को नहीं ले रही है, क्योंकि अगर कांग्रेस सीरियसली लेती तो उनको कम से कम पूरे उत्तर प्रदेश का तो प्रभारी बनती बनाती। इसलिए जब कांग्रेस ही प्रियंका को सीरियस नहीं ले रही है तो भारतीय जनता पार्टी सीरियस क्यों ले? चुनाव से पहले जो सर्वे की बात है, ये अखिलेश जी की मनगढ़ंत बातें हैं।
इसी के बाद
अखिलेश जी कमरे में बैठे बैठे सर्वे भी कर ले रहे हैं और जनता में भी चले जा रहे हैं। अखिलेश जी मायावती जनता में नहीं जा रहे हैं, केवल गठबंधन का राग अलाप रहे हैं। लेकिन अखिलेश जी और मायावती जी ठंडक में बंद में ब्लोअर, कमरे में ब्लोअर चला करके बैठ करके आग सेक रहे हैं और दिन भर में दस बारह दिन में या कभी-कभी प्रतिदिन एक स्टेटमेंट दे देते हैं।
पूरा रॉबर्ट वाड्रा को वहाँ का प्रभारी बना देना चाहिए।
इसलिए बना देना चाहिए कि रॉबर्ट वाड्रा जी हरियाणा और राजस्थान में किसानों की जमीन को वहां के मुख्यमंत्रियों की कृपा से हथियाया है, कब्जा किया है, लूट मचाई है, उसको औने पौने दामों में खरीदा है, करोड़ों अरबों में बेचा है और ओवरनाइट अरबों की संपत्ति। प्रियंका गांधी जी भी 300 करोड़ की मालकिन है। प्रियंका गांधी जी क्या वो देश को बताना चाहेंगी कि प्रियंका वाड्रा कौन सा ऐसा काम की जब वो छात्र जीवन से वापस हुई तो कौन सा बिजनेस की कि 300 करोड़ की मालकिन है, कौन सा व्यापार उन्होंने किया है? ये उन्होंने जो रॉबर्ट वाड्रा ने अवैध व्यापार किया, जो किसानों की जमीन को लूटा, और इसलिए वो अगर हरियाणा और राजस्थान के प्रभारी बनाए जाएंगे तो जनता उनको ठीक से जवाब देगी।
आप।
पूरी कार्रवाई हो रही है, जांचें हो रही हैं और किसी भी दिन लूट करने वाले प्रिया रॉबर्ट वाड्रा किसी भी दिन जेल जा सकते हैं।